बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम मॉड्यूल 137 डिस्कस करेंगे। मॉड्यूल 137 हमें यह बता रहा है कि हम थ्रेड सेफ कोड कैसे लिख सकते हैं। उसके लिए हमें सर्टन गाइडलाइंस जो हैं वो फॉलो करनी पड़ेंगी, सर्टन ऐसे रूल्स हैं, सर्टन ऐसे प्रिकॉशंस हैं जो लेनी पड़ेंगी और उससे होपफुली जो कोड हमारी होगी वो थ्रेड सेफ होगी। असल में होता ही है कि हमने प्रीवियसली देखा है कि जब आप एक थ्रेड लिखते हैं तो वो थ्रेड जो है जब उसको आप रन करते हैं कंकरेंटली तो कई एक जैसी थ्रेड्स जो हैं वो कंकरेंटली रन कर रही हैं और वो किस ऑर्डर में रन करेंगी, किस सीक्वेंस में उनके बीच में स्विचिंग होगी, आपको नहीं पता। और जब स्विचिंग होती है तो ऐसी सिचुएशन भी आ सकती है कि आप जो रिज़ल्ट एक्सपेक्ट कर रहे थे वो आपको रिज़ल्ट ना मिले, आपको अनएक्सपेक्टेड रिजल्ट्स, जिससे ऑफ कोर्स जो आपकी आउटपुट है, आपका जो रिज़ल्ट है वो इनएक्यूरेट होगा, अनवांटेड रिजल्ट्स आएंगे। तो आप ये नहीं चाहते, आप चाहते हैं हमेशा हर सूरत रिजल्ट्स जो हैं वो एक्यूरेट हों। आप जो पैरेललिज्म है, जो कंकरेंसी है, उसको भी यूज़ करना चाहते हैं, उसके बेनिफिट्स भी लेना चाहते हैं और साथ साथ आप ये भी चाहते हैं कि आपके रिजल्ट्स जो हैं वो आ, सही आए। जब आप ऐसी कोड लिखते हैं जिससे कि आपके रिज़ल्ट सही आते हैं और आप थ्रेड्स को भी साथ साथ यूज़ कर रहे हैं, पैरेललिज्म और कंकरेंसी को भी यूज़ कर रहे हैं, तो हम उसे कहते हैं थ्रेड सेफ कोड। तो थ्रेड सेफ कोड बनाने के लिए आपको क्या क्या प्रिकॉशंस लेनी चाहिए, हम उन प्रिकॉशंस को ही अभी डिस्कस करेंगे। फर्स्टली, जो आपको ऐसे कोई वेरिएबल्स हैं अपने प्रोग्राम के अंदर, अपनी थ्रेड के अंदर, जो लोकली चाहिए, जो सिर्फ उसी थ्रेड के अंदर चाहिए, उस थ्रेड से बाहर आपको कहीं नहीं चाहिए, तो उन वेरिएबल्स को एक्सपोज करने का कोई पॉइंट नहीं। उन वेरिएबल्स को आपने हमेशा क्या रखना है, उनको लोकली रखना है, उनका स्कोप लोकल रखना है, उनको किसी सूरत आपने ग्लोबल नहीं करना। ग्लोबल करने में क्या होगा कि उसके जो कंटेंट्स हैं वो बाहर किसी और थ्रेड को अवेलेबल होंगे और वो दूसरी थ्रेड जो है उसको चेंज कर सकती है और आपके रिजल्ट्स जो हैं वो हो सकता है सही ना आए। अब लोकली आप किस तरह से डेटा स्टोर कर सकते हैं, उसमें हमने देखा था कि एक तो हर थ्रेड को एक डेटा स्ट्रक्चर पास किया जाता है, एक पॉइंटर पास किया जाता है और उस डेटा स्ट्रक्चर के अंदर जो उसको रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन होती है वो पड़ी होती है। इसके अलावा टीएलएस को आप यूज़ कर सकते हैं। हर थ्रेड का अपना एक थ्रेड लोकल स्टोरेज होती है, टीएलएस जिसको कहते हैं। आप उस टीएलएस को यूज़ कर सकते हैं और उसके अंदर जो लोकल इन्फॉर्मेशन है उसको प्लेस किया जा सकता है। और फिर फॉर एग्जांपल अगर कोई ऐसा आप फंक्शन यूज़ कर रहे हैं जिसके अंदर किसी काउंटर वगैरह का इस्तेमाल किया जा रहा है, तो आप उस काउंटर को उस किसी थ्रेड स्पेसिफिक ऐसा जो कि आपका डेटा स्ट्रक्चर है जो उस थ्रेड से आ, स्पेसिफिक है सिर्फ उस थ्रेड के लिए, तो उस डेटा स्ट्रक्चर के अंदर उस काउंटर को रखें। उस काउंटर को एज अ ग्लोबल वेरिएबल ना डिफाइन करें। अगर आप ग्लोबल वेरिएबल डिफाइन करेंगे और कोई दूसरी थ्रेड उसको यूज़ करेगी तो एक थ्रेड ने जो उसके अंदर चेंज किया होगा वो चेंज दूसरी थ्रेड के आउटपुट को अफेक्ट करेगा। इस तरह ओवरऑल हो सकता है जो रिजल्ट आए वो सही ना आए। फिर ये कि रेस कंडीशंस को अवॉइड किया जाए, यानी कि अगर कोई एक ऐसा आपका रिसोर्स है जिसको कि एक वक्त में एक ही थ्रेड यूज़ कर सकती है, तो ऐसा ना किया जाए कि ऐसी सिचुएशन बनाई जाए कि उस रिसोर्स को number of threads at a time use करें। तो आपने रेस कंडीशंस को जो है अवॉइड करने की कोशिश करनी है। अगर आपके कोई वेरिएबल्स ऐसे अनइनिशियलाइज्ड हैं और जब तक वो इनिशियलाइज नहीं होते आपकी थ्रेड अगर रन करे तो आपको रिजल्ट्स वो सही नहीं देगी, तो आपको थ्रेड को वेट कराना चाहिए, थ्रेड को सस्पेंड कर देना चाहिए जब तक कि वो वेरिएबल्स जो हैं वो पूरी तरह से इनिशियलाइज नहीं हो जाते। जब वेरिएबल्स पूरी तरह से इनिशियलाइज हों उसके बाद ही फिर थ्रेड को रिज्यूम किया जाए, रन स्टेट के अंदर लाया जाए और थ्रेड की एग्जीक्यूशन परफॉर्म की जाए। तो अगर कोई एक स्पेसिफिक कंडीशन है, जैसे यही वाली कि आपने वेरिएबल्स को इनिशियलाइज करना है और जब तक वो स्पेसिफिक कंडीशन रीच नहीं हो जाती, एक सर्टन पार्ट ऑफ कोड जो है उसको आप एग्जीक्यूट नहीं कर सकते, तो आपको उस कंडीशन के लिए वेट करना पड़ता। वेट कैसे करते हैं, उसके लिए सर्टन सिंक्रोनाइजेशन के ऑब्जेक्ट्स हैं, उन ऑब्जेक्ट्स के ऊपर आप वेट कर सकते हैं जब तक कि वो ऑब्जेक्ट आपको इजाज़त नहीं देगा। आप अपनी एग्जीक्यूशन जो है वो पार्ट ऑफ द थ्रेड या पार्ट ऑफ द कोड जो है उसको एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। और एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि थ्रेड को जो है प्रोसेस की इन्वायरमेंट जो है उसके साथ इंटरफेरेंस नहीं करनी चाहिए। प्रोसेस इन्वायरमेंट को अगर वो चेंज कर देती है, प्रोसेस इन्वायरमेंट के अंदर जो वेरिएबल्स हैं, जो फाइल टेबल्स वगैरह हैं, अगर उसको एक थ्रेड चेंज कर देती है तो उसका इफेक्ट जो है वो बाकी सारी थ्रेड्स के ऊपर भी नज़र आता है और बाकी सारी थ्रेड्स की जो एग्जीक्यूशन है वो भी उससे मुतासर हो जाती है। फॉर एग्जांपल अगर इन्वायरमेंट वेरिएबल के अंदर जो स्टैंडर्ड इनपुट आउटपुट डिवाइसेज हैं अगर आप उनको चेंज कर दें, एक थ्रेड के अंदर चेंज करेंगे उसका इफेक्ट बाकी थ्रेड्स के ऊपर भी आएगा और बाकी थ्रेड्स भी उन changed input output standard input output devices को यूज़ करेगी, तो हो सकता है कि रिजल्ट जो है वो बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड आए। तो ऐसा आपने नहीं करना कि एक थ्रेड जो है आ, वो एनवायरनमेंट वेरिएबल्स को चेंज कर दे जो कि बाकी थ्रेड्स को भी ऑफ कोर्स विजिबल होगा। हाँ, ये ज़रूर सर्टन केसेस में होता है कि प्राइमरी थ्रेड जो है वो एक एनवायरनमेंट क्रिएट करती है। जो प्राइमरी थ्रेड होती है वो एक एनवायरनमेंट सेट कर देती है, एनवायरनमेंट वेरिएबल्स को कोई वैल्यूज़ असाइन कर देती है, एक एनवायरनमेंट सेट कर देती है और सेट करने के बाद जो आ, फिर उसकी स्लेव थ्रेड्स होती हैं वो रन करती रहती हैं, वर्कर थ्रेड्स जो हैं वो रन करती रहती हैं। लेकिन वर्कर थ्रेड्स, सारी वर्कर थ्रेड्स को जो एनवायरनमेंट मिलती है वो बिल्कुल सेम होती है, उसमें कोई डिफरेंस नहीं होता।
तो एज अ प्रिंसिपल इसको इस तरह से कंसिडर किया जा सकता है कि प्राइमरी थ्रेड जो है वो इंश्योर करे एक एनवायरनमेंट, एक स्पेसिफिक एनवायरनमेंट, और जो जितनी भी वर्कर थ्रेड्स होंगी, जितनी भी स्लेव थ्रेड्स होंगी, वो थ्रेड्स जो हैं उस एनवायरनमेंट को किसी सूरत भी चेंज ना करें। तो ये एक सेटिंग हो सकती है जिसके अंदर के आपकी थ्रेड्स वर्क करें। जो भी शेयर्ड वेरिएबल्स होते हैं उनको आप ग्लोबल डिफाइन कर सकते हैं। ऐसे वेरिएबल्स जिसको सारी थ्रेड्स ने यूज़ करना है, कोई एक ऐसा वेरिएबल है जो आप चाहते हैं तमाम थ्रेड्स जो हैं जिसके ऊपर रीड भी कर सकें, राइट भी कर सकें, तो उनको आप शेयर्ड या तो डिफ़ाइन करेंगे या फिर आप स्टैटिक डिफ़ाइन करेंगे। अगर उनको आप लोकल डिफ़ाइन कर लेंगे तो ऑफ कोर्स फिर उस तरह से भी वर्किंग आपकी सही नहीं चलेगी। और फिर ये जो शेयर्ड वेरिएबल्स हैं इनके ऊपर आपने आ, किसी तरह से म्यूचुअल एक्सक्लूजन जो है या सिंक्रोनाइजेशन जो है वो इन्फोर्स करनी है। उसके लिए आप वही इंटरलॉक्ड मैकेनिज्म्स यूज़ कर सकते हैं, मेमोरी बैरियर्स यूज़ कर सकते हैं। और आगे भी हम कुछ ऑब्जेक्ट्स को डिस्कस करेंगे जिन ऑब्जेक्ट्स की मदद से हम इस शेयर्ड मेमोरी को एक्सेस कर सकते हैं।